जय हिंद दोस्तों, मैं हूं अनूप और आप सब लोग देख रहे हैं ग्लोबल कॉन्फ्लिक्ट। दोस्तों, कुछ दिनों से आप लोग आत्मनिर्भर भारत और मेक इन India जैसे कॉन्सेप्टों के बारे में काफी बढ़ चढ़ के सुन रहे होंगे। इवन कुछ महीने पहले prime minister नरेंद्र मोदी और डिफेंस मिनिस्टर राजनाथ सिंह के भी कुछ बयानों में मेक इन India और आत्मनिर्भर भारत जैसे संकल्प को डिफेंस के साथ जोड़ने का बात भी कहा गया और साथ ही साथ ये भी कहा गया कि भारत इतने बड़े देश होने के नाते अब और मेजर डिफेंस इम्पोर्टर में शामिल नहीं होगा, बल्कि अपने जरूरतों को पूरा करने के साथ साथ एक मेजर डिफेंस एक्सपोर्टर का भी खिताब हासिल करेगा और आने वाले कुछ सालों के अंदर पांच बिलियन डॉलर के इक्विपमेंटों को अपने पड़ोसी और दोस्त देशों में सप्लाई करने का बात भी India के तरफ से कहा गया था। और दोस्तों, इसी चीज को आगे बढ़ाने के लिए भारत की तरफ से हाल ही के दिनों में कुछ बड़े कॉन्सेप्टों के तहत आगे बढ़ा गया और बड़े हथियारों का निर्माण भी किया गया जो आसानी से भारत पड़ोसी देशों को एक्सपोर्ट कर पाए। दोस्तों, आज के इस वीडियो में आप लोगों को ऐसे ही कुछ हथियारों के बारे में बताऊंगा और साथ में ऐसे कुछ देशों के नाम भी बताऊंगा जो भारत से बड़े मात्रा में हथियार खरीदने के लिए तैयार हो गया है। तो दोस्तों, डिटेल में जानने के लिए वीडियो के आखिर तक बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर कीजिए। दोस्तों, पिछले कुछ सालों के स्टैटिस्टिक को अगर देखें तो आपको पता चलेगा कि India अब अपने डिफेंस इंपोर्ट को काफी ज्यादा कम कर चुका है। ज्यादातर छोटे इक्विपमेंटों को भारत विदेश से नहीं खरीदता है और जो भी इक्विपमेंट अब भारत विदेश से खरीद रहा है वो टेक्नोलॉजी ट्रांसफर और मेक इन India के कॉन्सेप्ट के तहत ही खरीदा जा रहा है, चाहे इनमें बड़े आकार के फाइटर एयरक्राफ्ट हो या फिर छोटे आकार के असॉल्ट राइफल हो। और इसी वजह से कुछ सालों के अंदर भारत का हथियारों में स्वदेशीकरण काफी गुना बढ़ चुका है और अब इस चीज को आगे बढ़ाते हुए पड़ोसी देशों में हथियारों के सप्लाई को बढ़ाया जाएगा। दोस्तों, हाल ही के एक रिपोर्ट में बताया गया है कि India द्वारा मिसाइल, Radar और artillery जैसे इक्विपमेंटों को अपने दोस्त और पड़ोसी देशों में सप्लाई करने के लिए तैयार कर लिया गया है। भारत मिसाइलों के मामले में लगभग आत्मनिर्भर बन चुका है। भारत की तरफ से बनाया हुआ Akash surface to air missile और quick reaction surface to air missile जैसे हथियार दुनिया में बेहतरीन एयर डिफेंस मिसाइल के तहत भी जाना जाता है। इवन इसके अलावा कुछ अन्य मिसाइलों का भी निर्माण भारत की तरफ से किया गया है, जिनमें क्रूज मिसाइल और शॉर्ट रेंज का बैलिस्टिक मिसाइल भी शामिल है। पर अगर हथियारों के सप्लाई के मामले को देखें तो इनमें क्रूज मिसाइल ब्रह्मोस और surface to air missile Akash का नाम सबसे पहले आता है, जबकि इसके अलावा Radar के मामले में भारत पूरा पूरी आत्मनिर्भर बन चुका है, चाहे वो वेपन लोकेटिंग Radar हो या फिर कोस्टल सर्वेलेंस Radar हो। हाल ही में आप लोग ये भी सुने होंगे कि भारत की तरफ से इंडोनेशिया को कोस्टल सर्वेलेंस Radar देने के लिए भी एक प्रस्ताव दिया गया है और अब भारत ऐसे रडारों को Bangladesh जैसे देशों को बेचने के लिए भी तैयार हो रहा है। दोस्तों, इसके अलावा भारत की तरफ से दो आधुनिक आर्टिलरियों का भी निर्माण किया गया है, जिनमें ATAGS high calibre artillery के अलावा छोटे आकार के हल्का धनुष गन भी शामिल है। दोस्तों, भारत के कुछ प्राइवेट कंपनियों की तरफ से भी 105 मिलीमीटर से लेके 155 मिलीमीटर के आर्टिलरियों का भी निर्माण किया जा रहा है और ट्रक माउंटेड से लेके सेल्फ प्रोपेल आर्टिलरियों का भी निर्माण किया जा रहा है। जबकि इसके अलावा mortar जैसे इक्विपमेंटों को लेकर तो भारत कई दशकों से आत्मनिर्भर ही है। भारत की तरफ से अपना एमुनेशन भी आजकल खुद ही बनाया जा रहा है और मिडिल ईस्ट के देशों में भी एमुनेशन का सप्लाई भारत बीते कई सालों से कर रहा है। और अब दोस्तों, इस लिस्ट में कुछ साउथ एशियन कंट्री भी बहुत जल्दी जुड़ने जा रहा है, जिनमें सबसे प्रमुख नाम अब Bangladesh का खुल के आ रहा है।
न्यू एज Bangladesh नामक एक न्यूज एजेंसी के रिपोर्ट के मुताबिक भारत द्वारा हाल ही में बताया गया है कि भारत के निर्माण किया हुआ हथियार Bangladesh के लिए सुटेबल है। और दोस्तों ये न्यूज ये भी बताता है कि अब भारत अपने निर्माण किया हुआ हथियारों का सप्लाई Bangladesh के लिए करने के लिए तैयार हो चुका है और Bangladesh के गवर्नमेंट की तरफ से भी शायद इन बातों को लेकर सोच विचार किया जा रहा है। दोस्तों India में जो मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के secretary of defence production Raj Kumar के तरफ से भी बयान देते हुए बताया गया कि हम मतलब India के defence production Bangladesh के साथ मिलकर काम कर रहा है artillery, मिसाइल, radar और mortars के साथ साथ एमुनेशन जैसे मामलों में। दोस्तों इसके अलावा आप लोगों के जानकारी के लिए यह भी बता दूं कि Bangladesh द्वारा एक ग्लोबल 2030 नामक कॉन्सेप्ट के तहत आगे बढ़ा जा रहा है, जिसमें 2030 तक Bangladesh के फोर्सेस को मॉडर्नाइज भी करना है और इसके लिए Bangladesh हथियारों का परचेज भी करेगा। और 2017 में जब Bangladesh के prime minister Sheikh Hasina Bharat के दौरे पे आए थे, तब भारत और Bangladesh के बीच में 500 मिलियन डॉलर के एक लाइन ऑफ क्रेडिट के ऊपर भी हस्ताक्षर हुआ था, जिसके तहत भारत Bangladesh को 500 मिलियन डॉलर के हथियारों का सप्लाई लाइन ऑफ क्रेडिट मतलब उधार में करेगा। और इसके अलावा भारत और Bangladesh के बीच में शिपिंग सेक्टर को लेकर भी काफी तेज गति से काम किया जा रहा है। Bangladesh के शिपिंग मिनिस्ट्री की तरफ से भी हाल ही में इन बातों का जिक्र करते हुए भारत को शिपिंग सेक्टर में Bangladesh का एक करीबी पार्टनर भी बताया गया। दोस्तों आप लोगों की जानकारी के लिए बता दूं कि बीते 40 साल में Bangladesh द्वारा करीबन 20,000 छोटे आकार के कोस्टल कमर्शियल वेसल्स का निर्माण किया गया। इसी वजह से Bangladesh को छोटे आकार के कमर्शियल बोट निर्माण के सेक्टर में भी एक प्रमुख देश माना जाता है। दोस्तों अब चलिए जानते हैं कि भारत का कितना क्षमता है और Bangladesh के अलावा और कौन कौन सा ऐसा देश है जो भारत से हथियारों को परचेज करने के लिए आगे बढ़ रहा है। दोस्तों भारत में हथियारों का निर्माण ज्यादातर ऑर्डिनेंस फैक्ट्री बोर्ड के द्वारा किया जाता है और ऑर्डिनेंस फैक्ट्री बोर्ड के हाथ में 40 ऑर्डिनेंस फैक्ट्री और 9 डिफेंस पीएसयूज है। इसके अलावा भारत में अलग अलग प्राइवेट सेक्टर के द्वारा करीबन 12,000 एमएसएमई मतलब medium small and micro enterprises को भी रन किया जाता है, जो भारत में डिफेंस रिलेटेड टेक्नोलॉजी के ऊपर रिसर्च करने के अलावा प्लेटफॉर्मों का भी निर्माण करता है। जबकि India के जो ऑर्डिनेंस फैक्ट्री है उनमें सिस्टम और सब सिस्टमों का भी सप्लाई करते हुए ऑर्डिनेंस फैक्ट्री के काम को भी तेज गति करता है। भारत में शिपयार्ड में भी काफी तेज गति से काम हो रहा है और भारत अब सबमरीन से लेके एयरक्राफ्ट कैरियर जैसे बड़े हथियारों का भी निर्माण अपने ही देश में कर रहा है। एग्जाम्पल के रूप में अगर देखें तो कोची शिपयार्ड जैसे शिपयार्ड में हाल ही में 5 जहाजों को निर्माण करने का शुरुआत एक ही साथ किया गया और ये भी दर्शाता है कि भारत के पास कैपेबिलिटी कितना है और कितना तेज गति से भारत इन चीजों को आगे बढ़ाते हुए आत्मनिर्भर भारत के साथ आगे भी बढ़ सकता है। दोस्तों आप लोगों के जानकारी के लिए बता दूं कि India द्वारा हाल ही में light combat aircraft, light combat helicopter, advance light helicopter, Dhruv और रुद्र और लाइट यूटिलिटी Helicopter जैसे हेलीकॉप्टरों का निर्माण भी किया जा चुका है। और डिफेंस इक्विपमेंटों के और डिफेंस एक्सपोर्ट के सेक्टर में इन इक्विपमेंटों को काफी प्रमुख और काफी महत्वपूर्ण माना जाता है। ऐसे इक्विपमेंटों का जरूरत भी काफी ज्यादा है और मार्केट में ऐसे बहुत सारे देश है जो सस्ता और छोटे इक्विपमेंटों को खरीदने के लिए आगे भी बढ़ रहा है। इसके अलावा भारत 90% जिस तरीके से अपने जहाजों को निर्माण करने के लिए स्वदेशीकरण का इस्तेमाल कर रहा है, उससे आने वाले समय में अन्य देशों के जहाजों को पूरा पूरी भारत में निर्माण या अन्य देशों को जहाज निर्माण के इक्विपमेंटों का भी सप्लाई कर सकता है। दोस्तों, Bangladesh के अलावा वियतनाम, इंडोनेशिया और फिलीपीन जैसे देश साउथ एशिया में भारत के साथ डिफेंस डील के लिए आगे बढ़ रहा है। दोस्तों, वियतनाम द्वारा भारत से वरुणास्त्र हैवीवेट टॉर्पेडो को परचेज किया गया, जबकि म्यांमार के तरफ से भारत से लाइट वेट एडवांस टॉर्पेडो और किलो क्लास के एक सबमरीन को परचेज किया गया। और अब इन देशों को भारत के तरफ से surface to air missile, artillery, mortar और अन्य equipment सप्लाई करने के लिए भी बातचीत किया जा रहा है। वियतनाम तो ऐसे देशों में शामिल है जो भारत से ब्रह्मोस जैसे मिसाइलों को भी खरीदने के लिए तैयार है और इंडोनेशिया और फिलीपीन जैसे देशों के साथ भारत का ब्रह्मोस मिसाइलों को लेकर बातचीत काफी एडवांस स्तर में आगे बढ़ चुका है। दोस्तों, भारत इन ब्रह्मोस मिसाइलों को अपने पड़ोसी कुछ अन्य देशों को भी सप्लाई करने के लिए तैयार है, क्योंकि भारत इस क्षेत्र में चाइना को भी काउंटर करने के तहत आगे बढ़ रहा है। और भारत को अब ऐसे सेक्टर में रशिया जैसे देशों से भी मदद मिल रहा है, क्योंकि रशिया ऑलरेडी चाइना के कॉपी किया हुआ और सस्ते हथियारों के वजह से काफी ज्यादा परेशान है और चाइना द्वारा रशिया के हथियार के मार्केट को बीते दस सालों में लगभग पूरा तबाह कर दिया गया। दोस्तों, आप लोगों के जानकारी के लिए बता दूं कि भारत के हथियार का सेल खाली साउथ ईस्ट एशिया तक सीमित नहीं है, बल्कि भारत इन हथियारों को मिडिल ईस्ट के कुछ देशों में भी बेच रहा है और साथ ही साथ दक्षिण अमेरिकी देशों के लिए भी भारत इन हथियारों को तैयार कर रहा है और मार्केट को हासिल करने के लिए भारत की तरफ से डिप्लोमेटिक प्रयास भी चलाया जा रहा है। मिडिल ईस्ट के देशों में जहां पे भारत से खरीदा हुआ एमुनेशनों को भरपूर तरीके से इस्तेमाल किया जाता है, वहीं पे अमेरिका भी अब भारत से बना हुआ एमुनेशनों का परचेस कर रहा है। और दक्षिण अमेरिकी देशों में भारत के लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट तेजस को लेकर भी काफी ज्यादा चर्चा है और हाल ही में सुनने को यह भी आया था कि कुछ देशों की तरफ से ब्रह्मोस मिसाइलों के अलावा ऐसे एयरक्राफ्टों को खरीदने का बात भी कहा जा रहा है और साथ में भारत के Helicopter को लेकर भी उन देशों में चर्चा है। तो दोस्तों, ये था आज का वीडियो। अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा तो उसे लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।